Hey everyone, मैं अनू आज आपको एक बहुत बड़ी जो गलती आप लो करते हो उसको सुधारने के लिए ये वीडियो लेकर आई हूँ जिसकी वज़े से आपके रिलेशन से हो सकता है कि खराब होई हो In fact, अगर आप ये काम करोगे जो मैं भी डिसकस करने वाली हूँ तो उसकी वज़े से आपके रिलेशन से खराब हो जाएगी तो आपको ये काम नहीं करना है इसलिए मैं वीडियो के माध्यम से आपको बता रही हूँ ताकि अगर आप करते भी हो तो आप सभल जाओ उसके वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने कोर्स बुक नहीं लिया है तो उसको आपको लेना है फॉलो करना है हर किसी को उसको फॉलो करना है क्योंकि उसमें मैंने बहुत सारा एफ़र्मेशन दिये हैं जो कि लाइफ चेंजिंग है अगर आप उसको फॉलो करते हो जिस बुक को मैंने जैसे जैसे बताया है बहुत कुछ है तो आपकी लाइफ चेंज हो सकती है आपके हा कि आपको मुझे मेल करना है या फिर इंस्टागां पर मुझे मेसेज करना है ठीक है अब जो है मैं आपको बताना स्टार्ट करती हूँ कि वह क्या रीजन है जिनकी वजह से आपकी जो डिलेशन सफ है वो खराब हो सकती है या अगर आपने कर ली है तो आप उसको आज से कि आपको शव्य बटाउं चाहिए पने पार्टनर करने का मतलब है कि आपको जो है पॉजिटीव चीज़े आपके आपके साथ जादा रहना चाहेगा जो happy रहता है जिसका face happy रहता है जिसके बास बताने के लिए अच्छी चीजे होती है जो negative बाते करता है लोग उससे दूर होते चले जाते हैं लेकिन इसका law of attraction से भी directly connection है कि अगर आप किसे से negative बाते सेर करते हो तो वह आप दोनों की life में आएंगी जैसे कि मैं एक subscriber की story है कि वो अपने partner से अपने दूसरे friends के break up के बारे में हमेशा बात किया करते थी और last में यही हुआ कि उन दोनों का भी break up हो गया तो इसलिए आप लोगों को ये सारी चीजे avoid करनी है इसको नहीं करना है और अगर इस reason की वजह से आपका रिष्टा खरा आपको मैं एक और technique बता दू कि आप हर रोज दो मिनिट या तीन मिनिट यह visualize करो कि मतलब आपकी life में जो भी अच्छा हो रहा है आप visualize करो कि आप उस person को बता रहे हो जैसे कि आप आज उठे आपकी साथ कुछ अच्छा हुआ तो सोने से पहले visualize करो कि वो बात आपने अपन नरको या फिर अपने friend को जिससे भी आपको रिष्टा सही करना है उसको बताई आप देखोगे कि आपने जो भी पहले negative उस person को दिया था जब इस तरीके से आप positivity या फिर positive events अपने life के share करना start करोगे तो वो person आपकी life में वापस आ जाएगा बहुत ही simple technique है बहुत ही simple काम है आपको ये करना चाहिए अगर आपका reason ये है तो आपको ये चीज़ करना चाहिए अपने life में पीछे जाओ अगर आपका रिष्टा खराब हुआ है तो देखो कि क्या यही reason है अगर ये reason है तो इसको अभी के अभी change कर लो आपकी problem खतम हो जाएगी ये बात मैं आपको इतन चीज़े जादा बात करती थी फिर जब मैंने उन्हें बताया कि आपको ये काम करना है आपको सिर्फ visualize करना है कि आपको अच्छी बाते share कर रहे हूँ आप अपने partner के साथ इस तरीके से visualize करना है और उन्होंने जब ये काम किया तो उनका partner उनके पास वापस आ गया खुदी आपको ध्यान रखना है ना सिर्फ अपने partner से बलकि अपने momie, papa, भाई, बहन या किसी भी friend से negative चीज़े share नहीं करनी है इसलिए मैं आप लोगों से कहते हूँ आप लोग के साथ जो कुछ भी अच्छा हुआ है आप comment section में बता सकते हो क्योंकि इससे universe में आप positivity send करते हो तो वो कई गुना होकर आप तक आता है यही main reason है तो अगर आपको भी अपनी life में प्यार चाहिए खुशिया चाहिए तो अच्छी चीज़ों को share करो आपकी life में जो भी अच्छा हो रहा है इन फैक्ट अगर आपने देखा कि दूसरों की life में भी कुछ अच्छा हो रहा है तो तो वो आपकी life में आएगी पक्का आएगी तो आज से आपको ये काम नहीं करना है भूल के भी आपको ये गलती नहीं करनी है ठीक है हमारा एक WhatsApp ग्रूप है अगर आप जोइन करना चाहते हो तो मुझे mail करना या फिर मुझे Instagram पर message करना अगर आपको कोई problem हो कोई solution चाहते ह हो आप तो live session में मुझे से पूछ सकते हो आठ बजे हर दिन YouTube पे ही live session होता है 8 p.m. तो आप उस टाइम आज आना live बहुत सारी बाते होती है नए नहीं चीजे हम लोग सीखते हैं तो वहाँ जोइन करना और हम धेर सारी मस्ती करेंगे आज के लिए इस वीडियो को इतना ही तो अंच सो मुझ गर के सारी मागी है तो नहीं हो बहाँ हम तो नहीं करना नहीं है वे को आज़ खी हैं